जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं magh mas Shukla paksha में पड़ने वाली जया एकादशी वर्ष दो हज़ार तेईस में जया एकादशी का व्रत कब किया जा रहा है, तो जानेंगे व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में, पारण समय के बारे में, इस दिन क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और इस दिन भगवान को किन वस्तुओं का भोग लगाना चाहिए, इस दिन क्या दान पुण्यों का कार्य करना चाहिए। तो आइए जानते हैं इन सबों के बारे में। आप सभी भक्तों को जया एकादशी की ढेर सारी शुभकामनाएं। हिंदू धर्म में एकादशी व्रत का बड़ा ही विशेष महत्व माना गया है। एकादशी का व्रत जो कि हर माह के कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि के दिन एकादशी का व्रत किया जाता है। इसे एकादशी या gyaras व्रत के नाम से जाना जाता है। एक वर्ष में चौबीस एकादशी का व्रत होता है। वहीं पे अगर अधिक मास हो तो दो बढ़कर छब्बीस एकादशी का व्रत होता है। हर व्रत का अपना अपना विशेष महत्व माना गया है। इसी प्रकार से माघ माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली जया एकादशी व्रत का अपना विशेष महत्व माना गया है। जो भी सच्ची श्रद्धा के साथ जया एकादशी का व्रत करते हैं, इस दिन भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी और भगवान श्री कृष्ण का पूजन करते हैं, व्रत में नियमों का पालन करते हैं, उनके सभी प्रकार के पापों का नाश होता है। जब व्यक्ति के पाप और ताप नष्ट होते हैं तभी उनके पुण्यों का उदय हो पाता है। उसके बाद ही सांसारिक सुखों की प्राप्ति हो पाती है। इस व्रत के प्रभाव से यह व्रत जो कि अकाल मृत्यु का भय दूर करने वाली, भूत प्रेत पिशाच आदि योनियों से मुक्त करने वाली और पितरों को सदगति प्रदान करने वाली है। जया एकादशी के व्रत में इस दिन भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी और भगवान श्री कृष्ण का जो कि पूरे विधि विधान के साथ पूजन करना चाहिए। जो भी एकादशी का व्रत रखते हैं उन्हें एकादशी व्रत के लिए जो कि दसवीं के दिन से व्रत के नियमों का पालन करना चाहिए। दसवीं तिथि के दिन जो कि सूर्यास्त होने से पहले ही भोजन ग्रहण करना चाहिए और उस दिन जो कि शुद्ध और सात्विक आहार ही ग्रहण करनी चाहिए। और सूर्यास्त के बाद अपने दांतों को अच्छे तरह से साफ कर ले ताकि दांतों में कोई भी अन्न का रेशा ना होने पाए, तो इस बात का ध्यान रखें। रात्रि में ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए भगवान नाम का स्मरण करते हुए दसवीं तिथि के दिन सोना चाहिए। और एकादशी तिथि के दिन जो कि सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके नित्य क्रियाओं से निवृत्त हो करके गंगा नदी में तीर्थों आदि में स्नान करनी चाहिए।
वैसे ही माघ मास का, जो कि माघ के महीने में गंगा स्नान, प्रयाग आदि में स्नान, जो कि अनंत गुना पुण्य फलदायी माना गया है और इस दौरान भगवान विष्णु का पूजन करना भी अनंत गुना पुण्य फलदायी माना गया है। तो अवश्य ही गंगा स्नान करें। अगर गंगा नदी में स्नान ना कर पाए, वहां ना जा पाए, तो घर के नहाने के पानी में ही थोड़ा सा गंगा जल मिला करके माता गंगा का स्मरण करके स्नान करना चाहिए। शुद्ध वस्त्र धारण करके व्रत का संकल्प लेना चाहिए और भगवान विष्णु से प्रार्थना करनी चाहिए कि हे भगवान विष्णु, हे माता लक्ष्मी, हे भगवान श्री कृष्ण, आज मैं जया एकादशी का व्रत करने जा रही हूँ या करने जा रहा हूँ। इस प्रकार से भगवान से प्रार्थना करें कि यह व्रत मेरा सफलतापूर्वक पूर्ण हो, हमारे सभी प्रकार के दैहिक, दैविक और भौतिक इन सभी पापों का नाश हो। आपके मन में जो भी इच्छा हो, जो भी कामना हो, वह प्रभु से कहें और कहें कि यह व्रत मेरा निर्विघ्न पूर्ण हो, आप हमें आशीर्वाद प्रदान करें। इस प्रकार से भगवान से प्रार्थना करें और एकादशी तिथि के दिन, जो कि दिन रात्रि उपवास रहते हुए व्रत को धारण करना चाहिए। जो उपवास नहीं रह पाते हैं, जिनका स्वास्थ्य सही ना हो, तो आप चाहें तो एक समय फलाहार का सेवन करके इस व्रत को धारण कर सकते हैं। एकादशी के दिन, जो कि भगवान का इस दिन सुबह और शाम के वक्त पूरे विधि विधान के साथ पूजन करना चाहिए, कथा श्रवण करनी चाहिए, भगवान की आरती करनी चाहिए, विष्णु सहस्त्र नाम आदि का पाठ या श्रवण करना चाहिए। इस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय इन मंत्रों का जप करना चाहिए। इस प्रकार से एकादशी दिन को व्यतीत करनी चाहिए। रात्रि में जागरण करते हुए समय को व्यतीत करना चाहिए। अगर एकादशी के व्रत में रात्रि जागरण करते हैं तो उसका कई गुना पुण्य फल बढ़ जाता है। तो एकादशी के दिन जागरण करनी चाहिए और अगले दिन जाकर के फिर द्वादशी तिथि के दिन सुबह उठकर नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर के स्नान करके शुद्ध वस्त्र धारण करे, भगवान का पूजन और आरती कर लें। उसके बाद ब्राह्मणों को भोजन करवाए, ब्राह्मणों को दान और दक्षिणा दे, गरीबों को भोजन करवाएं और व्रत का पारण जो कि समय के अनुसार करना चाहिए। जो भी एकादशी का व्रत रखते हैं उन्हें एकादशी व्रत के दौरान इन बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि व्रत के दौरान आप किसी के ऊपर बिल्कुल भी क्रोध ना करें। क्रोध करने पर मुख से न निकलने वाले शब्द भी मुख से निकल जाते हैं, तो एकादशी के दिन बिल्कुल भी क्रोध नहीं करनी चाहिए। इन दिनों मधुर वचन बोलने चाहिए। अपने मन में किसी के प्रति ईर्ष्या या द्वेष का भाव नहीं लाना चाहिए। व्रत के दौरान ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। तामसिक वस्तुओं का प्रयोग जैसे कि मांस, मदिरा, लहसुन, प्याज आदि का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। अपने से बड़ों का सदा ही आदर और सम्मान करना चाहिए। महिलाओं का सम्मान करना चाहिए। जहां पर भी महिलाओं का सम्मान होता है वहां पर माता स्त्री लक्ष्मी का निवास होता है। तो महिलाओं का बिल्कुल भी अपमान ना करे और पूर्ण श्रद्धा भक्ति भाव के साथ ही व्रत को धारण करना चाहिए।
अगर व्रत के लिए आपके मन में अश्रद्धा हो, अविश्वास हो तो उस व्रत को नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वह व्रत निष्फल ही माना जाता है। तो पूर्ण श्रद्धा भक्ति भाव के साथ ही व्रत को धारण करना चाहिए और भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, भगवान श्री कृष्ण का पूजन करना चाहिए। Ekadashi के दिन चावल ग्रहण नहीं करना चाहिए। Ekadashi के दिन चावल ग्रहण करने से जो कि रेंगने वाले जीवों के रूप में जन्म लेना पड़ता है। तो आइए अब जानते हैं जया Ekadashi व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में और इसके बाद फिर जानेंगे इस दिन भगवान को क्या अर्पण करें और किन चीजों का दान करना चाहिए। magh mas Shukla paksha Ekadashi तिथि प्रारंभ समय जो कि इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस दिन मंगलवार सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट और Ekadashi तिथि की समाप्ति होगी एक फरवरी दो हज़ार तेईस दिन बुधवार दोपहर दो बजकर तीन मिनट पे। तो हमें सूर्योदय व्यापनी और द्वादशी युक्त Ekadashi के लिए जो समय प्राप्त हो रहा है वह समय एक फरवरी दो हज़ार तेईस दिन बुधवार को प्राप्त हो रहा है। तो इस दिन व्रत को रखा जाएगा और Ekadashi व्रत का पारण जो कि हरिवासर समाप्त होने के बाद करना चाहिए और हरिवासर का समय वह द्वादशी तिथि का पहला चौथाई का हिस्सा यह हरिवासर का होता है, तो हरिवासर के दौरान व्रत का पारण नहीं करनी चाहिए। तो द्वादशी तिथि की जो समाप्ति है वह दो फरवरी दो हज़ार तेईस दिन गुरुवार शाम चार बजकर सत्ताईस मिनट पे द्वादशी तिथि की समाप्ति है। तो व्रत का जो पारण किया जाएगा वह दो फरवरी दो हज़ार तेईस दिन गुरुवार सुबह सात बजकर एक मिनट से सुबह नौ बजकर उन्नीस मिनट तक Ekadashi व्रत का पारण किया जाएगा। इस बार जया Ekadashi व्रत का पारण जो कि गौ दुग्धेन पारणम यानी कि गाय के दूध से व्रत का पारण किया जाएगा। आप चाहें तो तुलसी दल और जल से भी व्रत का पारण कर सकते हैं। Ekadashi तिथि के दिन सूर्योदय का जो समय होगा वह समय सुबह छह बजकर इकतालीस मिनट और सूर्यास्त शाम पांच बजकर बयालीस मिनट। योग जो कि इंद्र योग सुबह ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट तक, उसके बाद वैधृति योग Ekadashi तिथि के दिन होगा। नक्षत्र जो कि मृगशिरा नक्षत्र रात्रि तीन बजकर तेईस मिनट तक, उसके बाद आद्रा नक्षत्र। राहु काल का जो समय होगा Ekadashi तिथि के दिन, राहु काल समय के दौरान कोई भी शुभ कार्य या नया कार्य या पूजन आदि का कार्य नहीं करना चाहिए, तो इस बात का ध्यान रखना चाहिए। तो राहु काल का जो समय होगा Ekadashi तिथि के दिन वह समय दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट से दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट तक राहु काल का समय होगा। तो इस दौरान पूजन आदि का कार्य बिल्कुल भी ना करें, इससे पहले या इसके बाद ही पूजन आदि का कार्य करनी चाहिए। और Ekadashi तिथि के दिन जो कि भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, भगवान श्री कृष्ण का पूरे विधि विधान के साथ पंचोपचार या षोडशोपचार पूजन विधि के द्वारा भगवान का पूजन करना चाहिए। खासकर जया एकादशी के व्रत में जो कि इस दिन भगवान को पंचामृत अवश्य ही चढ़ाएं और भगवान को गुड़ एवं बादाम युक्त भगवान को भोज्य पदार्थ अर्पित करने चाहिए और उसे प्रसाद के रूप में भी ग्रहण करनी चाहिए। एकादशी व्रत के दौरान जो कि अगर कोई घर पे आपके पास याचक आते हैं तो याचक को खाली हाथ नहीं लौटाने चाहिए। अपने श्रद्धा और सामर्थ्य के अनुसार उन्हें आपसे जो भी बन सके अन्न वस्त्र जो भी हो उन्हें अवश्य ही प्रदान करनी चाहिए। magh mas Shukla paksha जया एकादशी के व्रत में जो कि गुड़ और तिल के दान का बड़ा ही विशेष महत्व माना गया है, तो खास करके द्वादशी तिथि के दिन तिलों का दान करे, अन्न वस्त्र उपाहन आदि का दान करे। सर्दी का मौसम है तो कंबल आदि का दान करे। आपकी जो भी श्रद्धा हो अपने सामर्थ्य के अनुसार अवश्य ही दान करनी चाहिए। इससे अनंत गुना पुण्य फलों की प्राप्ति होती है और भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, भगवान श्री कृष्ण की कृपा से सभी प्रकार के पापों का नाश होता है, सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और अंत में फिर मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।